क्या आपने कभी सोचा है कि एक शिप जो महीनों तक समंदर में रहती है, उसमें फ्यूल कैसे लेते होंगे? क्योंकि समंदर के बीच में पेट्रोल पंप्स तो होते नहीं है। मेरा नाम है जेसी एंड मैं हूँ थर्ड ऑफिसर merchantnavy में। जैसे कि कार में हम पेट्रोल या डीजल डालते हैं, वैसे ही शिप पर जो फ्यूल यूज़ होता है, उसे बोलते हैं V L S F O very low sulphur fuel oil और इस रिफ्यूलिंग प्रोसेस को बोलते हैं बंकरिंग, जिसमें एक छोटी शिप जिसे हम बार्ज कहते हैं, वो हमें फ्यूल देती है एक होस के थ्रू। एंड ड्यूरिंग बंकरिंग हमें बहुत सारे सेफ्टी प्रिकॉशंस लेने पड़ते हैं ताकि एक भी ड्रॉप ऑफ़ ऑयल समुद्र में ना जाए, वरना शिप पर मिलियंस ऑफ़ डॉलर्स का भी फाइन लग सकता है। हमारी शिप का एक दिन का फ्यूल कंजम्पशन है अबाउट 40 टन और एक टन फ्यूल का कॉस्ट होता है अराउंड 650 यूएस डॉलर्स यानी कि शिप के एक दिन के फ्यूल का कॉस्ट होता है छब्बीस हज़ार डॉलर्स इंडियन करेंसी में देखे तो 21 लाख रुपए का फ्यूल तो एक दिन में हमारी शिप कंज्यूम कर लेती है। बाकी आप हिसाब लगाइए कि शिप के एक लीटर फ्यूल का प्राइस कितना होता होगा, कमेंट करके बताइएगा।